Hello students, welcome to my English class. Let us learn past continuous tense. तो इस टेंस में हम वॉज और वर का यूज़ भी सीखेंगे। सो let us सी. सबसे पहले इसकी पहचान Past Continuous Tense में जिन हिंदी वाक्यों के अंत में रहा था, रही थी, रहे थे आदि आए, वो Past Continuous Tense में आएंगे और इसमें कार्य भूतकाल में भी जारी रहता है। जैसे ये वाले सेंटेंसेस आप देखिए, वह आराम कर रहा था, ठंडी हवा चल रही थी, क्या वे पाठ याद कर रहे थे, क्या माली पौधों को पानी दे रहा था, क्या गौरव तैर रहा था, लड़के खेल नहीं रहे थे। तो स्टूडेंट्स, इन वाक्यों के अंत में रहा था, रही थी, रहे थे आ रहा है, तो ये Past Continuous Tense में आएंगे। और ये जो सेंटेंसेस है ये आपके लिए एक एक्सरसाइज होगी। At the end of this video you will translate these sentences into English. So let us learn some rules how to translate. Rule number 1, जो पॉजिटिव सेंटेंस होंगे यानी कि सकारात्मक वाक्य, जिसमें सिंगुलर सब्जेक्ट जो होगा, जैसे ही, she, it, ये सिंगुलर सब्जेक्ट है, एक वचन संज्ञा, उसके साथ वॉज लगेगा और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ I N G. For example, I was going to bazaar. Rule number 2, जैसे जो प्लूरल सब्जेक्ट होंगे, बहुवचन कर्ता जो होंगे, उसमें वर लगेगा, वॉज नहीं लगेगा, और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ I N G लगेगा। और प्लूरल सब्जेक्ट में आपका आ जाएगा जैसे वी या दे या और भी हो सकते हैं। So for example, we were running, ये आपका रूल के अनुसार बन गया। Then जो नेगेटिव सेंटेंसेस होंगे उसमें वॉज वर के बाद नॉट लगेगा और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ I N G लगेगा। तो स्टूडेंट्स, ये कुछ रूल हैं जिनको आप वीडियो पॉज करके नोट कर सकते हो। अब देखते हैं अफर्मेटिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर। तो अफर्मेटिव सेंटेंस आपका हो गया पॉजिटिव सेंटेंस यानी कि सकारात्मक वाक्य। जैसे इसका स्ट्रक्चर रहेगा, सब्जेक्ट के साथ आप वॉज वर लगाएंगे, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ I N G plus object plus other words अगर कोई सेंटेंस आपका लंबा है तो। जैसे ये वाला सेंटेंस है, वह खाना बना रही थी, तो इसमें सब्जेक्ट है वह और वॉज वर उसके बाद लगेगा, तो ही सिंगुलर है तो इसके साथ आप वॉज लगाएंगे, यदि प्लूरल होता तो आप वर लगाते। और खाना बनाने के लिए वर्ब है कुक, तो उसके साथ I N G लगेगा, कुकिंग बन जाएगा। तो इसकी ट्रांसलेट होगी she was cooking food. तो स्टूडेंट्स, इसी तरह आपने अगर नेगेटिव सेंटेंस कोई फ्रेम करना है, उसके लिए स्ट्रक्चर है, आप यही स्ट्रक्चर फॉलो करेंगे, सिर्फ यहाँ पर वॉज वर के बाद आ जाएगा नॉट। तो ये आपका स्ट्रक्चर रहेगा नेगेटिव सेंटेंस के लिए। जैसे यही सेंटेंस हमने नेगेटिव में कन्वर्ट करना है, वह खाना नहीं बना रही थी, तो इसका नेगेटिव हो जाएगा वह खाना नहीं बना रही थी। तो यहाँ वॉज के बाद नॉट आएगा स्ट्रक्चर के हिसाब से, तो आपकी ट्रांसलेशन हो जाएगी she was not cooking food. तो यहाँ पर शी आपका आ गया सब्जेक्ट, सब्जेक्ट सिंगुलर है, इसके साथ लगा वॉज, और नेगेटिव सेंटेंस है तो साथ में नॉट और वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी प्लस ऑब्जेक्ट। तो इसी तरह इसको अगर आपने इंटेरोगेटिव सेंटेंस में कन्वर्ट करना है, यानी कि प्रश्न पूछना है, आपने प्रश्न पूछने वाला वाक्य बनाना है, तो इसमें वॉज या वर आपका पहले आएगा सब्जेक्ट से, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद आप नॉट लगाएंगे प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी प्लस ऑब्जेक्ट। तो अब इसका नेगेटिव इंटेरोगेटिव बना, क्या वह खाना नहीं बना रही थी, तो इसकी ट्रांसलेशन हुई was she not cooking food. Students, ये रूल्स फॉलो करके आप कोई भी सेंटेंस फ्रेम कर सकते हो। अब आपके लिए असाइनमेंट है, जो मैंने शुरू में आपको सेंटेंसेस बताए थे उनको आप ट्रांसलेट कीजिए। So this is the end of my video. I hope you liked it.